हेलो एवरीवन, जय Hind. Welcome to Jha Sir Academy for IAS. हम करने जा रहे हैं मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे general studies paper two Indian polity section से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइस आज हम Rajya sabha के बारे में पढ़ेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो Rajya sabha के बारे में हम पढ़ेंगे कि Rajya sabha पहले एक उसकी डेजिग्नेशन क्या थी और अब उसकी डेजिग्नेशन क्या बन चुकी है, राइट। तो हम वो ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में पढ़ेंगे कि Rajya sabha की ये जो डेजिग्नेशन में ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है वो किस तरीके से हुआ है, क्या हुआ है, कैसे हमें वो देखने को मिलता है। तो बहुत इंटरेस्टिंग सेशन होने वाले हैं गाइस और बहुत ही बेहतरीन पॉइंट्स आज आपको मिलने वाले हैं। तो इन पॉइंट्स को अपने पास ज़रूर नोट करके रखिएगा, it will definitely help you in the near future. So guys session को शुरू करने से पहले जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा। उस लिंक के थ्रू आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको हमारी सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आप लोगों के लिए अपलोड कर दी जाती है हमारे Telegram चैनल पे ही फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे कि Current Affairs की PDFs हैं या फिर ये जो हम मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस कर रहे हैं इसकी PDFs हैं। और उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जो वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनका भी डायरेक्ट लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। और गाइज़ अगर आप सीरियसली अपने एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं कहूँगी कि आपको Current Affairs के लिए तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपना टाइम, मनी, एफर्ट्स कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। All you need to do is आपको सिर्फ Jha Sir Academy पे जो रेगुलर बेसिस पे आप लोगों के लिए Current Affairs की वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको सिर्फ कंसिस्टेंटली उनको फॉलो करना है। That is more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का आपके एग्जाम में कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। और गाइज हमारा जीएस का भी प्री प्लस मेंस बैच रन कर रहा है, आप इस बैच को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। इस बैच में आपको GS 1 2 3 4 के बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं इस बैच में, और अगर आप बैच की डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे और झा सर के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता। गाइज आपका सिलेक्शन पक्का है, तो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को। और हमारा मेंस का भी आंसर राइटिंग बैच रन कर रहा है गाइज, आप इस बैच को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए, बहुत ही बेहतरीन बैच है। इस बैच में आपको 500 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हैं, वो आपके आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं, मिस्टेक्स बताते हैं और इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। और उसी के साथ साथ आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन।
सो गाइज, अगर आप सीरियसली Civil Services examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइज़, अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, Rajya Sabha has been transformed from useless stepney tyre to the most useful supportive organ in the past few decades. Highlight the factors as well as areas in which this transformation could be visible. पिछले कुछ दशकों में Rajya sabha को बेकार Stepney tyre से सबसे उपयोगी सहायक अंग में बदल दिया गया है। उन कारकों के साथ-साथ उन क्षेत्रों पर भी प्रभाव डालें जिनमें यह परिवर्तन दिखाई दे सकता है। सो ये क्वेश्चन गाइस, जैसे मैंने आपको बताया GS 2 Indian polity section से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने 2020 में पूछा था। तो जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं गाइस, तो इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि अगर हम पास्ट फ्यू डेकेड्स की बात करें, कि पिछले कुछ दशकों की अगर हम बात करें, तो उस टाइम पे Rajya sabha की जो डेजिग्नेशन थी वो क्या थी कि उसको Rajya sabha को किससे संबोधित किया जाता था कि ये तो यूजलेस, मतलब किसी काम का नहीं है, एक Stepney tyre हम रखते हैं ना, एक Stepney tyre रखते हैं कि इमरजेंसी के टाइम पे अगर हमारी कार का या जो भी व्हीकल है, हमारे व्हीकल का अगर, अ, टायर ख़राब हो गया है या पंचर हो गया है तो उस पर वो, अ, हम वो Stepney tyre रखते हैं कि उसको रिप्लेस कर देंगे फिर। तो वो क्या है कि अगर हमने वो Stepney tyre रखा हुआ है लेकिन वो किसी काम का नहीं है, हम उसको रिप्लेस कर ही नहीं सकते, वो काम का है ही नहीं किसी, तो वो क्या है, वो यूज़लेस है। तो इस तरीके से Rajya sabha को संबोधित किया जाता था कि ये एक Stepney tyre है लेकिन किसी काम का नहीं है, यूज़लेस है। लेकिन अब इसकी वो डेजिग्नेशन है, इसको, इसका वो जो संबोधन है वो बदल दिया गया, ट्रांसफॉर्म हो चुका है। किसमें? एक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और सपोर्टिव ऑर्गन के रूप में। ठीक है, एक बहुत ही उपयोगी सहायक अंग बन चुका है अब ये। ठीक है, तो ये कोई हमें ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिला है। तो अब हमें क्या बताना है कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है इसके क्या-क्या कारक हैं, क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ट्रांसफॉर्मेशन हो, और ऐसे क्या एरियाज हैं जहाँ पे हमें ये ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल सकता है। Right, so let's start with the answer now. The Rajya Sabha, also known as the upper house, has been significant in the legislative process of our country. Rajya Sabha को हम किससे जानते हैं कि अब हमारा अपर हाउस है, अपर हाउस लोअर हाउस हम कह देते हैं, तो अपर हाउस हमारा Rajya sabha है और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंट क्या है, लेजिस्लेटिव प्रोसेस है हमारी कंट्री का, मतलब एक विधायी प्रक्रिया है ये। ठीक है, It is significant in the sense that, अब ये किस सेंस में, या किस मायनों में ये महत्वपूर्ण है, इतनी इम्पॉर्टेंट है। First is it empowered with two executive powers, कि इसके पास दो कार्य, मतलब ये एम्पावर्ड है, सशक्त है दो कार्यकारी शक्तियों से। पहली तो क्या है, to authorise parliament to make laws on state subjects. अब हमें सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ शेड्यूल में हमें तीन लिस्ट देखने को मिलती हैं, यूनियन लिस्ट, लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट पे कौन बना सकता है कानून, कौन बना सकता है? केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट। और स्टेट लिस्ट पे कौन करेगा? स्टेट गवर्नमेंट बनाएगी। और कॉन्करेंट पे सेंटर और स्टेट आपस में मिलके बनाती हैं, ठीक है। तो अब होता क्या है कि जो स्टेट सब्जेक्ट्स हैं, स्टेट लिस्ट के अंदर जो सब्जेक्ट्स मेंशन है उस पर तो स्टेट कानून बनाती है, राज्य सरकार कानून बनाती है, लेकिन उस पर पार्लियामेंट को ये अथॉरिटी देती है कि वो स्टेट सब्जेक्ट्स पे भी कानून बना सकती है। कौन देता है? ये Rajya sabha उसको अथॉरिटी देती है, ठीक है। दूसरा, creation of all India services, article 312। Article 312 के तहत क्या बोला गया है कि जो ऑल इंडिया सर्विसेज हैं उनका बनाना, उनको गठन करना, वो किसके अंडर है, वो किसकी जुरिस्डिक्शन में है? पूरा का पूरा Rajya sabha की जुरिस्डिक्शन में है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि सिर्फ Rajya sabha के ही हमें जुरिस्डिक्शन में देखने को मिलता है। फिर it has equal powers with Lok Sabha, मतलब एक पैरिटी पे है लोकसभा के कुछ एरियाज में कि जो राइट्स, जो अथॉरिटी लोकसभा के पास है वही किसके पास भी है, Rajya sabha के पास भी है, ठीक है। It represents eminent members of society, मतलब कि ये सोसाइटी के कुछ बहुत ही बेहतरीन एमिनेंट मेंबर्स को भी रिप्रेजेंट करती है जो कि नॉमिनेटेड होते हैं, इलेक्टेड नहीं नॉमिनेटेड को भी वो रिप्रेजेंट करता है। अवॉइड्स हैस्टी लेजिस्लेशंस, कि जल्दबाजी में कानून से बचाता है कि लोकसभा में अगर मान लो कोई कानून बना दिया तो वो क्या होता है, वो पास होने के लिए Rajya sabha में जाता है फिर, ठीक है। उसके बाद जब वो Rajya sabha से पास होगा तब वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा। तो उससे क्या होता है, ये Rajya sabha अपर हाउस आने की वजह से वो जल्दबाजी में कानून नहीं बनते, वो उससे बचाव हो जाता है। इट मेंटेन्स फेडरल इक्विलिब्रियम, मतलब प्रोटेक्ट्स इंटरेस्ट ऑफ स्टेट्स। अब हमें Rajya sabha में कुछ स्टेट्स स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स भी देखने को मिलते हैं, तो ये जो फेडरल इक्विलिब्रियम है उसको भी बनाए रखता है, मतलब जो स्टेट्स के, राज्यों के जो इंटरेस्ट है उनको भी प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। लेकिन इनको क्यों बोला गया फिर भी, अगर ये इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इतने इम्पॉर्टेंट हैं, तो इनको क्यों ऐसा बोला गया कि ये एक useless Stepney tyre है? देखा जाए तो ये बहुत ही बड़ा टर्म है जो बोला गया है।
है ना, कि Stepney tyre है लेकिन यूजलेस है। तो इसको क्यों क्रिटिसाइज़ किया गया है इतनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने के बावजूद, इनको इतने महत्वपूर्ण इनकी फंक्शनिंग है, इनकी अथॉरिटी है, तो क्यों है ऐसा? First is delay in passing bills, कि बिल पास करने में अब जैसे हमने एक पॉजिटिव साइड पे क्या चीज़ देखी थी कि हैस्टी लेजिस्लेशंस बनाने में अवॉइड करता है, मतलब कि जल्दबाजी में कानून नहीं बनते, जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लिए जाते। क्यों? क्योंकि एक हमें लेंदी प्रोसीजर देखने को मिलता है। लेकिन उसी से प्रॉब्लम क्या भी होती है, जल्दबाजी में तो डिसीजन नहीं लिया जाता, लेकिन फिर भी बिल्स जो पास शायद मान लीजिए अर्जेंट नीड के हैं या पास हो जाने चाहिए जल्दी से या उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, तब भी वो कई बार वो बिल्स उतनी जल्दी पास नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि डीले हो जाता है इस कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर की वजह से, Rajya sabha की वजह से वहाँ पे, right. Having less और no powers regarding money bills. अब हम जानते हैं कि जैसे अभी हमने Rajya sabha की अथॉरिटी में ही क्या बात की थी कि उनको कुछ पावर्स उनके पास ऐसी हैं जो लोकसभा के पास भी हैं, मतलब कुछ एरियाज़ में ही, सभी में नहीं, कुछ एरियाज़ में वो पैरिटी पे हैं लोकसभा के साथ। लेकिन मनी बिल ऐसा है यहाँ पे जो पावर सिर्फ और सिर्फ लोकसभा को ही दी गई है। लोकसभा के पास ही जुरिस्डिक्शन है कि वो किसी भी बिल को बोल सकते हैं, स्पीकर किसी भी बिल को बोल सकते हैं कि ये बिल मनी बिल है और उस पर कोई क्वेश्चनिंग नहीं कर सकता, ठीक है। और उस बिल को रिजेक्ट करने के लिए या फिर उसमें आ, कुछ अमेंडमेंट कराने के लिए, उसमें कुछ अमेंड करने के लिए, चेंजेस करने के लिए Rajya sabha की कोई जो अथॉरिटी नहीं होती कि वो उसको अमेंड करा दे या फिर उसको रिजेक्ट कर दे, तो उसमें Rajya sabha की कोई अथॉरिटी नहीं होती। तो उसके पास बहुत कम या फिर ना ना के बराबर पावर्स है मनी बिल के regarding. Next is breeding ground for crony capitalism, party fund raiser. अब ये एक ब्रीडिंग ग्राउंड हमें देखने को मिलता है किसके लिए? क्रोनी कैपिटलिज्म के लिए, मतलब कि जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है उनको ज़्यादा यहाँ पे फेवर किया जाता है, ठीक है, क्रोनी कैपिटलिज्म को, क्योंकि यहाँ पे जो पार्टी का ये फंड रेजर की तरह काम करते हैं तो उसका ब्रीडिंग ग्राउंड है, मतलब कि जो एक्चुअल में काम है उस पर नहीं काम कर रहा है वो, उसके उसको देखते हुए नहीं बल्कि कुछ गलत मैनर में ही काम किया जा रहा है Rajya sabha में। तो इसीलिए इसको क्रिटिसाइज़ किया जाता था Stepney tyre के को कह के, useless Stepney tyre बता के। Election poaching by पॉलिटिकल पार्टीज़ पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा इलेक्शन पोचिंग की जाती थी, चुनावी हथकंडे अपनाए जाते थे राजनीतिक दलों के द्वारा। तो ये कुछ रीजंस हैं जिनकी वजह से इनको क्रिटिसाइज़ किया जाता था, इनकी आलोचना की जाती थी। किस रूप में, क्या, किस चीज़ किस चीज़ से संबोधित करके एक यूजलेस नाकारा Stepney tyre बोल के, right. But in recent times there are areas where this picture is changing. अब ये क्योंकि पहले संबोधित किया जाता था, लेकिन आज के टाइम पे इसको क्या ट्रांसफॉर्मेशन क्या हुआ है, किस बात से संबोधित किया जा रहा है कि सबसे ज़्यादा उपयोगी मतलब सहायक है ये, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और सपोर्टिव ऑर्गन बन चुका है, सहायक अंग बन चुका है। तो ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से ये डेजिग्नेशन चेंज हुई है, ये ट्रांसफॉर्मेशन हमें देखने को मिला है और इसको हम कहाँ पे देख सकते हैं, किन किन एरियाज़ में ये चेंज हो रहा है और कैसे कैसे ये विजिबल है। First is Rajya Sabha has initiated some very important legislation. क्यों हुआ है ये? क्योंकि जैसे इसको यूजलेस माना जा रहा था कि ये उस तरीके से प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती है, तो क्या देखने को मिला हमें रिसेंट टाइम्स में कि Rajya sabha ने कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण कानून बनाए हैं, बल्कि इनिशिएट किए हैं। सबसे पहले इनिशिएशन कहाँ से आया है उनका? Rajya sabha की ओर से आया है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही अच्छे कानून हैं। जैसे कि अगर हम इसके सपोर्ट में बताएँ तो in 1952 about 899 bills were introduced in the Rajya Sabha, कि उन्नीस सौ बानवे सॉरी बावन में, उन्नीस सौ बावन में, नाइनटीन फिफ्टी टू में लगभग आठ सौ निन्यानवे बिल ऐसे थे जो Rajya sabha से ही इंट्रोड्यूस किए गए थे। तो ये विजिबल है हमें कि Rajya sabha ने किस तरीके से विजिबल हो रहा है, ये Rajya sabha ने जो बिल्स लेकर आया उससे विजिबल हो रहा है, और जो विजिबल है वो जो ये बिल्स आए हैं ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कानून के लिए लेके आए गए हैं, इनिशिएट किए गए हैं, तो इसीलिए इसका ये ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है। सम इंपॉर्टेंट बिल्स अब क्या क्या है, कुछ हम इंपॉर्टेंट बिल्स की जो हम कह रहे हैं कि बहुत महत्वपूर्ण है, तो क्या ऐसे इंपॉर्टेंट बिल्स हैं, जैसे कि बॉन्डेड लेबर सिस्टम बिल, कि जो बॉन्डेड लेबर हमें देखने को मिलती थी, बंधुआ मजदूरी, उसके लिए बिल लाया गया कि वो सिस्टम कैसे होगा, क्या क्या प्रणाली होगी उसकी, उसके उसके लिए बिल लाया गया। और इसका इनिशिएशन कहाँ पे हुआ, Rajya sabha में ही इनिशिएशन हुआ था। नेक्स्ट है M R T P act 1969। M R T P act लाया गया 1969 में, इसका इनिशिएशन भी कहाँ पे हुआ था, Rajya Sabha में हुआ था, ठीक है। तो ये क्या है, रिस्ट्रिक्टिंग ट्रेड प्रैक्टिसेस एक्ट है कि जो जैसे ट्रेड में, व्यापार में, गुड्स एंड सर्विसेज के एक्सचेंज में जो व्यापार होता है उसमें जो प्रैक्टिसेस हैं वो गलत ना हो, तो उनको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए किया गया था कि एडल्ट्रेशन ना हो, ज़्यादा गलत प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल ना किया जाए। नेक्स्ट है ग्राम न्यायालयाज बिल 2008। ग्राम न्यायालय का बिल भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हुआ है ये, और ये विजिबल है, हमने देखा भी है। ये भी कहाँ पे Rajya sabha से ही इनिशिएट किया गया था, right. Second is it acted as a revising chamber, मतलब कि ये अ, संशोधन कक्ष के रूप में कार्य किया। मतलब रिवाइजिंग चैम्बर मतलब जैसे कि अमेंडमेंट्स होती हैं, जैसे कि कहीं पे टाइम टू टाइम हम बात करते हैं ना, अमेंडमेंट्स भी क्यों लाई जाती हैं, क्योंकि अब मान लीजिए आज के हिसाब से हमने कोई कानून बनाया, लेकिन आज से दस साल बाद, पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद सिचुएशंस बहुत ज़्यादा चेंज होंगी। आज के टाइम पे जो है उससे बहुत ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे। तो जो वो चेंजेस होंगे उसके हिसाब से जो कानून आज बनाया गया है वो आज की कंडीशंस में, आज की सिचुएशंस में तो प्रॉपर सूट हो रहा है, प्रिवेल करता है, लेकिन आज से पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद जब सिचुएशन सर्कमस्टांसेस चेंज हो जाएँगे, एनवायरनमेंट चेंज हो जाएगा, तो उस टाइम पे वो वही कानून जो आज हमें शायद बेस्ट, अ, लग रहा है वो उस टाइम पे बेस्ट प्रूव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे सिचुएशन सर्कमस्टांसेस चेंज, चेंज हुए हैं उसी हिसाब से उस कानून को भी बदला जाना ज़रूरी है। तो वो जो अमेंडमेंट्स होती हैं वो अमेंडमेंट्स का काम भी Rajya sabha में किया जाता है, वो उस तरीके से एक्ट करता है रिवाइजिंग चैम्बर के तौर पे, ठीक है, जिस जहाँ पे उन, अ, लेजिस्लेशंस को रिवाइज किया जाता है, अमेंडमेंट्स की जाती हैं। जैसे कि Rajya Sabha intervention in dowry prohibition bill led to a joint sitting, कि इन Rajya sabha ने कहाँ पे इंटरवीन किया कि डाउरी प्रोहिबिशन बिल लेके आया जाए, उसमें कुछ चेंजेस किए जाएँ, और उससे जॉइंट सीटिंग भी बैठी थी। जॉइंट सीटिंग कब बैठती है? जब एक, अ, कंसेंसस नहीं हो पाता लोकसभा Rajya sabha के बीच में, तब एक जॉइंट सीटिंग बैठती है ताकि आपस में मिलजुल के बैठ के बात हो और एक डिसीजन पे पहुंचा जाए। तो ये भी बहुत एक, अ, महत्वपूर्ण कार्य है जो Rajya sabha ने किया है। Next is scrutiny of the executive, कि जो एग्जीक्यूटिव्स हैं या कार्यपालिका है उनकी स्क्रूटिनी करना, उनकी संवीक्षा करना, वो भी किसका काम है, वो भी कौन करता है, Rajya sabha करती है। जैसे किसके थ्रू, क्वेश्चन आवर के थ्रू, कि उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जीक्यूटिव्स किससे, ताकि उनको चेक कर सके, उनको मॉनिटर कर सके, उनकी स्क्रूटिनी कर सकें, डिटेलिंग कर सकें, ठीक है। तो क्वेश्चन आवर के थ्रू वो क्वेश्चनिंग, क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं, उनसे सवाल जवाब किए जाते हैं। कॉलिंग अटेंशन मोशन, कि किसी एक कॉलिंग अटेंशन मोशन क्या है कि किसी बहुत ऐसी चीज़ है, कोई इम्पोर्टेंट मैटर है, कोई ऐसा मुद्दा है, उस पर सबका ध्यान केंद्रित करना, उस पर ध्यान केंद्रित करने के लिए ये मोशन पास किया जाता है, कोई जो इम्पोर्टेंट मुद्दा है उसके ऊपर कि उस पर बातचीत करनी है, उस पर कॉन्वर्जेशन होगी, उस पर बातचीत होगी, बहस होगी और फिर देखा जाएगा कि भाई क्या किया जाना चाहिए इस मैटर में। तो वो भी कौन करता है, इनिशिएट Rajya sabha करती है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे attention was drawn to promulgation of ordinances in some states. कि अब अटेंशन किस पे लाई गई थी, Rajya sabha किस पे अटेंशन लेके आया, कहाँ पे उन्होंने ये लिया कि भाई कुछ स्टेट्स में ऑर्डिनेंसेस बहुत ज़्यादा लाए जा रहे हैं। और ऑर्डिनेंस कब लाए जाते हैं, at the time of emergency ही, जब कोई भी हाउस मतलब होता ही नहीं है, सेशन में ही नहीं होता कोई हाउस, तब लाए जाते हैं ऑर्डिनेंसेस। लेकिन कुछ स्टेट्स में ऑर्डिनेंसेस काफ़ी ज़्यादा लाए जा रहे थे, तो उस पर भी अटेंशन लाने का काम किसने किया, Rajya sabha ने किया। Next acts, it acts as a debating chamber, मतलब वाद विवाद कक्ष। जैसे हमने बात की कि क्वेश्चन आवर होता है, क्वेश्चन आवर में क्या है कि एक पार्टी क्वेश्चन पूछ रही है, एग्जीक्यूटिव्स उसका जवाब देते हैं, ठीक है, वो बहस होती है, वो फिर क्रॉस क्रॉस क्वेश्चन पूछते हैं, तो एक वाद विवाद का भी ये चैम्बर बनता है, कक्ष के रूप में इसको देखा जाता है। Gopal Swami Ayyangar has very rightly said the most that we expect from the second chamber is to hold dignified debates. Gopal Swami Ayyangar ने बहुत सही इस पर क्या कहा है Rajya sabha के बारे में कि सबसे ज़्यादा जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं सेकंड चैम्बर से, सेकंड चैम्बर मतलब Rajya sabha से जितना ज़्यादा हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं सबसे ज़्यादा वो क्या है कि प्रॉपर तरीके से डिग्निफाइड डिबेट्स वो होल्ड करती है, वाद विवाद को रखती है, अंजाम देती है प्रॉपर तरीके से। Next is represents the states and acts as the federal chamber. वही है कि एक फेडरल इक्विलिब्रियम बना के रखती है वहाँ पे कि स्टेट्स का रिप्रेजेंटेशन होता है, स्टेट्स के प्रति, राज्यों के प्रतिनिधित्व हमें वहाँ पे देखने को मिलते हैं और उससे क्या होता है कि स्टेट्स का इंटरेस्ट भी वहाँ पे प्रोटेक्ट हो पाता है। एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करें तो GST bill found it hard to be pass due to states opposition, कि जो जीएसटी बिल था वो प्रॉपर तरीके से उसने बहुत ज़्यादा मुश्किलों से ही वो पास हो पाया है। क्यों? क्योंकि स्टेट्स के, राज्यों के प्रतिनिधित्व हमें Rajya sabha में देखने को मिलते हैं और उन्होंने वो क्या कर रहे थे, ओपोज कर रहे थे जीएसटी बिल को, और उनके अपोजिशन की वजह से जीएसटी बिल प्रॉपर तरीके से मतलब आसानी से पास नहीं हो पाया, बहुत मुश्किलों से ही वो पास हुआ है।
Right. So on the concluding note but we can say कि हाँ बहुत सही है आज के टाइम पे, ठीक है। पहले कुछ प्रॉब्लम्स होंगी, कुछ जो भी उनमें चैलेंजेस या प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती थी Rajya sabha में, जिसकी वजह से उनको Stepney tyre से संबोधित किया गया था। बट अगर हम आज के टाइम पे देखें तो Rajya sabha एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत सिग्निफिकेंट चैम्बर है, बहुत अच्छे से काम करते हैं और बहुत ही मतलब एक डेमोक्रेसी को मेंटेन करने में, वेलबींग बनाने में उसका बहुत बड़ा हाथ है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल वो प्ले करता है, राइट। और ये हमें विजिबल है उनकी लेजिस्लेशन से, उनके काम से, ठीक है। So this was all for this question guys. I hope you all have like this analysis. अपना फीडबैक गाइस हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much, have a great day ahead. जय हिंद।